आप सभी का आपके अपनी चैनल टेक पोग पर आज हम दो वॉच्छ का कंपरिजन करेंगे यहां पर एक्यू फिट है और डीज वॉच्ट वॉच्ट वह भी हाल विलाल में सेल पर गए थी बहुत साल लोगों ने इसको बाई किया और यहां पर वैल्ली फॉर मनी वाच आपक करना चीछ है कि इन दोनों के icomपरिजन करना चाहिए और बहुत सार लोग कहवी रहते कामेंट-बॉक्स लां तो वीडियो को स्टार्ट करते है चैनल को सब्स्राइब कर लेना बेल ऐसाइकन को आप अब आप घग्वाप कर सकते हो तेलिग्राम पर जोइन कर सकते हो आप आपको HD display मिलती है, TFT है या HD कुछ पताया है नहीं है, मतलब TFT है, LCD कुछ नहीं बताया है, और resolution almost similar है, यहाँ पर बात करें, रेश्टु विक मिल जाता है, दोनों ही वाच्छे में, आल्लोज ओन का फीचर नहीं मिलता है, यह मिंस्प्रिंट हो रखा है, अगर मैं बात करूं जब आप अपनी image को लगाते हो, या आप गैलरी में से कोई भी image लगाते हो, तो थोड़ा सा यहाँ पर आपको लगता है कि बहुत जादा श्रिंक्ड है image, यह इसलिए क्योंकि यहाँ पर पिक्सल साइज हो कम दिया गये, यहाँ पर 320 x 3D5 pixels का resolution होता तो बहुत ही best होता, अ मैंने अल्रेटी अन्बॉक्सिंग और रिवीव कर दिया है, आप देख सकते हो, चैनल पर जाके, यहाँ मैं आपको कार्ट में लिंक देदूँगा, आगे हम बात करें यहाँ पर fitness tracking की, तो यहाँ पर कही ना कहीं, डबल आपको sports mode मिलते हैं, W5H में से साथ ही sports mode मिलते है, 3 अगे बात करें यहाँ पर जितने भी इंपॉर्टेट सेंसर दोनों में अविलेबल है, एक्सलोमें अप्टिकल हाटेट सेंसर जी सेंसर, आगे बात आती है, यहाँ पर एक्स्टा फीचर्ट की, तो यहाँ पर स्मार्ट नौटिएकिशन आप रिसीव कर सकते हो, और वाइ स्मूध यहाँ पर आपको देखने को बहुत कम मिलेगा, अलाम क्लॉक, वेटर नौटिफिकेशन, सारी साज चीज आपको मिल जाती है, ब्लूटूथ 5.0 का सपोर्ट भी मिल जाता है दोनों ही वाचिस में, अब बात आती है यहाँ पर जो बेसिक फीचर है, फाइंड माई आपको मिल जाता है, और विद फ्लैस, यहाँ पर एक टॉर्च लाइट का उप्शन मिलता है, आपको टॉगल में जाके, डॉफ फाइज में आपको फाइंड माई वाच, यहाँ पर पेर कर सकते हैं दोनों ही वाचिस को, अब बात आती है यहाँ पर सॉफ्ट्वर एंड हा एक टॉर्ड बटन मिलता है और गैसर का यूज करके, अब दाउन लेट पर इस तारे की सारे फीचर को आप एक्सप्लोर कर सकते हो, बात आती है यहाँ पर बैटरी कवस्ट्वर के यहाँ पर आल्मोस्ट दो घंटे लेती है दोनों ही वाचिस पूल चार दूर में तीस दि मिल जाए को दोनों की वाचिस है और विदाट आल नाटिविकेशन आपकी पांच से चार दिन चल जाएगी दोनों ही वाचिस में फीचर की बात आती है तो यहाँ पर आपको एचार मोनिटर दोनों मिल जाता है, SP2 लेवल भी चेक आउट कर सकते हो, और साथ में स्लीप ट् वाचिस अच्छी बिल्ड कॉलिटी के साथ आती है आपका जो वेट है ज्यादा है अगर आप ग्रेवाला विरिंट खरिते हो और ब्लैक वाले में आपको अल्मोनी मिलता है आपको बिल्ड बहुत अच्छी मिलती है 20 mm स्टैप साइज है डिजो 2 का डेवल वाइज का भी है आपका 20 mm है तो यह थोड़ा सा में स्ट्रिंट हुआ है दोनों में आपका 20 mm है आफ्र मार्केट का यूज कर सकते हैं तो यहां पर इस ट्रैप की कॉलिटी भी अच्छी खासी मिल जाती है वाच डैल मेटल का है दोनों का यह बेस पॉली कार्बेट का मिल जाते है तो बिल् ड्रीट को आपको नॉटिफाइए कर सकते हों ऊपको नोडिफाइए हो जाते तो बहुत जाते तो बहुत पर नहीं है अपर sports mode भी आपको कम मिलता है brightness levels भी वकाम है W5H के तो कहीं न कहीं DZO2 Edge ले जाती है वजह W5H के तो कहीं न कहीं एक फिर W5 Edge display department में accuracy के मामले में DZO2 से हाड चुकी है तो overall यहाँ पर value फर्माने DZO2 ही निकल के आती है in the end और गाइज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना बेल आइकन को आल कर देना आप हमारे Techbook चैनल को टेलिग्राम पे भी जॉइन कर सकते हो गाइज मिलता है नेक्स वीडियो में धिल दैन बाबाई